Hello students, आप लोग कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो my name is Kishan Kumar और आप देख रहे हैं Krishna Etawah YouTube channel. और इस चैनल को अगर अभी तक अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड आइकन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो आप तक तुरंत पहुंचे। तो आज का हमारा टॉपिक है जिन्होंने जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी अभी ट्वेल्थ पास किया है पी सी बी मतलब physics chemistry biology biology group से, अब उन्हें कंफ्यूजिंग ये रहती है जो ट्वेल्थ पास के बाद कि सर हम ट्वेल्थ के बाद कौन कौन से कोर्सेज़ कर सकते हैं और अपना करियर बना सकते हैं। तो हम आपको कुछ बेस्ट टिप्स बताएंगे, बेस्ट जो कि कोर्सेज़ बताएंगे जो आपको करियर में और आपका जो आपका करियर बना देंगे मेडिकल फील्ड में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करें, तो वीडियो कंटिन्यू देखते रहें। स्टूडेंट मेडिकल फील्ड में आपको जाने के लिए तो इसमें कुछ आपको डिग्री कोर्सेज मिलेंगे और कुछ डिप्लोमा कोर्सेज मिलेंगे, कुछ डिग्री कोर्सेज मिलेंगे और कुछ डिप्लोमा कोर्सेज मिलेंगे। डिग्री कोर्सेज होते हैं वो कि आपको थ्री इयर्स से फोर इयर्स में आपको पूरे होते हैं और डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं वो दो से तीन इयर्स में आपके कंप्लीट हो जाते हैं। तो हम आपको बात करते हैं कि सबसे पहले आपको ट्वेल्थ पास के बाद क्या करना है। अगर आप मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं तो तो आपको करियर बनाने के लिए सबसे पहले आप फर्स्ट ऑप्शन आता है, अगर आप मेडिकल फील्ड में जाते हैं तो आपको सबसे पहले ट्वेल्थ पास किया है तो आपको नीट, अगर आपको M B B S B S में एडमिशन लेना है तो आपको सबसे पहले नीट क्वालिफाई करना पड़ेगा। नीट क्वालिफाई करना पड़ेगा, कम से कम आपके पचास परसेंट उसमें अंक आने चाहिए, जो कि एन ई टी करवाती है एग्ज़ाम। अब नीट की बात करते ये होता है साढ़े पाँच साल का कोर्स, ये फोर सही एक दो का होता है और एक साल का इंटर्नशिप होता है इस कोर्सेज में। इसमें आप डॉक्टर बन सकते हैं, M B B S doctor बन जाते हैं जब आपका कंप्लीट कोर्सेज हो जाता है। अब सेकंड ऑप्शन की तरफ चलते हैं हम। इसमें सेकंड ऑप्शन है कि B D S, bachelors of dental surgery, जो कि आपने सुना होगा, dental of surgery second option पे, जो कि आप नीट के थ्रू ही उसका एडमिशन होता है, जिसमें आपको इसकी फ्रांस और जर्मनी में इसकी बहुत डिमांड होती है और इसकी इंडिया में भी बहुत डिमांड डिमांडेड है। तो ये एक बैचलर कोर्सेज है, ये एक फोर इयर्स का कोर्सेज होता है, जिसमें आपको नीट नीट क्वालिफाई करके और आपको कम से कम पचास परसेंट मार्क्स लाने हैं इसमें भी, तब आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। अब इसके बाद चलते हैं थर्ड ऑप्शन हमारे पास है, बेस्ट है ऑप्शन के B A B H M S. आप लोग थर्ड ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ पर B H M S, bachelor of homeopathy medicine and surgery.
जो बी एच एम एस आपने सुना भी होता है, ये भी एक साढ़े पाँच साल का होता है। इसमें आप आप आपका खुद खोल सकते हैं या फिर homeopathic addiction of India India में आप खोल सकते हो। तो ये भी नीट के थ्रू ही इसका एडमिशन होता है, मतलब नीट में आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होता है। और फिर के बाद आपको फोर्थ ऑप्शन पर आता है B A M S. B A M S इस इसका फुल फॉर्म है bachelor of Ayurveda medicine in surgery. ये भी साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है जो कि नीट के थ्रू होता है। इसमें भी आपको करीब आपको मार्क्स चाहिए, पैंतालीस परसेंट मार्क्स आपको चाहिए और गवर्नमेंट और पैंतालीस से पचपन के पचपन परसेंट मार्क्स आपको चाहिए। गवर्नमेंट कॉलेज आपको बेस्ट कॉलेज मिलेगा यू पी के अंदर। अब इसके बाद अगर आप चलते हैं डिप्लोमा कोर्सेज के बाद में, अगर आप जैसे स्पेशलिस्ट, आपको जैसे बहुत से डॉक्टर होते हैं स्पेशलिस्ट, तो वो कुछ यू जी और पी जी कोर्सेज करते हैं, जैसे एम डी हो गया और एम एस हो गया। अब फाइव नंबर पर M D doctor of medicine, जो कि थ्री इयर्स का डिप्लोमा कोर्सेज होता है एम बी बी एस के बाद। तो ये लोग आप लोग छोड़िए, हम आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है, जो आपके लिए मेन समस्या है, मेन इम्पोर्टेंट है। अब हम बात करते हैं आपको इसकी एट्थ एट्थ ऑप्शन की बात करते हैं, B pharma, bachelor of pharmacy. ये है एक फोर ईयर का कोर्स होता है। इसमें आपको इसमें आपको मेडिसिन आपको बनाने के तरीके बताए जाते हैं, मेडिसिन कैसे बनाई जाती है और उसको मेडिसिन के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहती है। ये ट्वेल्थ के बाद आपका, ये twelfth pass out pass out के बाद आपको पचास परसेंट मार्क्स ट्वेल्थ में होने चाहिए, या फिर आप बायोलॉजी ग्रुप से होना है या फिर मैथ ग्रुप से होना, तो आप इसमें आप कर सकते हैं। ये एक बैचलर कोर्स है। अगर आप डिप्लोमा कोर्स से चलते हैं तो आप डिप्लोमा इन फार्मेसी इसमें उपलब्ध है पहले से ही। तो डिप्लोमा इन फार्मेसी ये दो इयर्स का कोर्स होता है। इसमें आप इस ये दो इयर्स का कोर्स होता है। इसमें आप इसमें भी आपको ये इसमें भी आपको मेडिसिन और इसके वगैरह में आपको केमिकल के बारे में जानकारी दी जाती है, दवाइयों के बारे में। अब चलते हैं नाइन्थ ऑप्शन पर, B S C nursing. B S C nursing B S C nursing होता है, ये ये फोर्थ ईयर्स का कोर्स होता है। जो ट्वेल्थ के बाद, जो स्टूडेंट ट्वेल्थ के बाद ट्वेल्थ अभी अभी पास किया है आपने या और आपके भाई ने, किसी ने, अगर उन, किसी ने भी किया हो तो आप उन तक तुरंत वीडियो ये शेयर कर दें व्हाट्सएप के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू। तो इनकी तो इसकी इसके लिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ग्रुप से मिनिमम चालीस परसेंट मार्क्स या पचास परसेंट आपके मार्क्स होने अनिवार्य हैं। उसमें आपको बीएससी नर्सिंग प्रोग्राम आपको मिलेगा। और फिर के बाद अगर आप फिर के बाद आपको बात करते हैं कि टेन ऑप्शन की बात करते हैं तो टेंथ ऑप्शन में B P T bachelor of physiotherapy, जो कि ये साढ़े चार साल का कोर्स होता है। बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी आपने सुना भी होगा, फिजियोथेरेपी। तो ये साढ़े चार साल का कोर्स होता है। ये भी आपको ट्वेल्थ में पचपन परसेंट मार्क्स चाहिए फिजियोथेरेपी हेल्प के लिए, मतलब कैंडिडेट्स उसके लिए। अब चलते हैं हम आपको नेक्स्ट नेक्स्ट बताते हैं।
ट्वेल्थ नंबर पर और eleven number sorry eleven number पर चल जाती हैं बी ओ टी। आपने सुना भी होगा बी ओ टी। तो इंडिया में इसके ऐसे एग्जाम बी एस सी nursing और B P T, B O T, M B B S, NEET वगैरह, अगर आपसे ऐसे एग्जाम निकालने हैं, अगर यू पी के अंदर आपको मेडिकल फील्ड में जाना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने बुक्स की लिंक भेज दी है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर दीजिए, अमेजोन से मंगा मंगवा लीजिए, आपको बहुत यूजफुल करेंगे जो एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपको बहुत महत्वपूर्ण बुक्स होने हैं। इस इस बुक्स आप पढ़ के आपको कोई एग्ज़ाम आपको फेल नहीं करता करवा सकता, ये मैं हंड्रेड परसेंट की गारंटी देता हूँ आप लोगों को। आप लोग ये बुक्स पढ़िए, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, जल्दी डिस्क्रिप्शन खोलिए और अमेजोन से बाय कीजिए जल्दी से और ऑर्डर कर दीजिए और बुक्स को मंगा के आप पढ़ पढ़ाई कर कर लीजिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब चलते हैं इलेवन ऑप्शन में बी ओ टी। आपने सुना भी होगा B O T, bachelor of occupational therapy, जो कि तीन साल का कोर्स होता है। ये भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिर आप ये भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से ग्रुप में आप हो सकता है। ट्वेल्थ के बाद पचास परसेंट आपके मार्क्स कंपलसरी होने चाहिए, प्लस इसमें आपको इंग्लिश महत्वपूर्ण है। चलते हैं इलेवन नंबर पर B U M S Unani medicine, जो ये साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है बी यू एम एस. इसमें आप डॉक्टर लगा सकते हैं अपने नाम के आगे। तो इसमें B M S union candidate of twelfth physics chemistry biology, आप उर्दू से हो या कंपलसरी टेन पास और इवेंट एडिक्शन। आपकी इसमें सत्रह से कम से कम सत्रह से कम नहीं उम्र होनी चाहिए, आपके ट्वेल्थ में पाँच पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए, प्लस आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपको सब्जेक्ट होना चाहिए ट्वेल्थ में, और कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए इंग्लिश में, मोस्ट इम्पोर्टेंट, और आपकी एज सत्रह साल से कम नहीं होनी चाहिए। अब चलते हैं हम ऑप्शन नंबर थर्टीन पर। तो यहाँ पर थर्टीन में पूछ रहा है डी फार्मा। तो डी फार्मा यहाँ बोल रहा है, डी फार्मा सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये डी फार्मा आप लोग कर लीजिए, अच्छा है, और बी एस सी नर्सिंग important है, ये आप लोग कर सकते हैं। आयुर्वेद सुधा आयुर्वेद सुधा मेडिसिन दो इयर्स का कोर्स होता है, ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिर मैथ से हो आप तो इसमें कर सकते हो, मैथ बायो आप दोनों, ये दो इयर्स का डिप्लोमा कोर्सेस होता है। अब चलते हैं B M L T. B M L T की बात करते हैं, फोर्टीन पर है बी एम एल टी। तो बी एम एल टी है ये ये भी एक तीन साल का कोर्स होता है, बैचलर्स ऑफ लैब टेक्नीशियन। आपको जिस कोर्स में आपको कंफ्यूजिंग आ रही है कि कैसे क्या करना है, प्रोसेस इसकी क्या है, तो उसकी कमेंट बॉक्स में हमें बता दीजिए, हम उसकी आपको फुल्ली अच्छे से समझा देंगे। हमारे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू आप संपर्क कर सकते हैं हमसे।
आपको सिर्फ टाइम है आठ आठ बजे के बाद आप कर सकते हैं। आपको हम आपको हर चीज़ का आंसर देंगे बस वीडियो के थ्रू। तो ये आपका तीन साल का कोर्स होता है। ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ग्रुप यानी ट्वेल्थ के पास का आपको कर सकते हैं। अगर आप जैसे बीएससी नर्सिंग कर चुके हो और आपको कंफ्यूजिंग लग रहा है कि सर मेरा बीएससी नर्सिंग कंप्लीट हो गया, बीएससी नर्सिंग फर्स्ट ईयर है या फिर सेकेंड ईयर है या बीए, आप कुछ भी कर रहे हैं उससे कोई संबंध नहीं है, आप वो भी कीजिए। और प्लस आप ट्वेल्थ पास के बाद आप ट्वेल्थ की टीसी वहाँ ट्वेल्थ जहाँ से पास किया है वहाँ से टीसी कटवा के आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकती हैं, सिर्फ गैप सर्टिफिकेट आपका लगेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो बी एम एल टी की बात मैंने कर ली, अब चलते हैं डी एम एल टी की बात करते हैं। फिफ्टीन नंबर पर डी एम एल टी। तो डी एम एल टी में बात करते हैं तो diploma in diploma of medical lab technician, ये एक साल का कोर्स होता है जिसमें आपको ट्वेल्थ के ट्वेल्थ के बाद फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी कैंडिडेट्स कर सकते हैं। और आपको जिस कोर्स में आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि सर उसका करियर क्या है और आगे चल के करियर क्या होने वाला है और इसकी सैलरी क्या रहेगी, हम आपको सारे इन्फॉर्मेशन देंगे। बस वीडियो के आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखें और आप लोग ध्यान से अमेज़न से बुक्स ज़रूर मंगा लें जो हमने नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। ये आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम में जैसे बीएससी नर्सिंग हो गया अब और बीएससी नर्सिंग, बी फार्मा और डी फार्मा के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए। आप लोग बुक्स खरीद लीजिए और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। प्लस आप फेसबुक को नहीं ज्वाइन किया है तो हमारे फेसबुक को फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। प्लस आप इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। आपके लिए आपके आप लोग को इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं या फिर फेसबुक पर भी, हम आपको सारे आंसर आपको टाइम से दे देंगे। तो thanks for watching, please subscribe my channel, thank you.